Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं फिजिकल एजुकेशन के चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का प्रैक्टिस आपको करा रही हूँ। जैसे कि यह शारीरिक शिक्षा के इतिहास से रिलेटेड पांचवा पार्ट है और आज इसमें मैं जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क, England, America में शारीरिक शिक्षा के इतिहास से related very important MCQs questions को बताऊंगी। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन किसी भी स्टेट का TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज्यादा videos previous year MCQs questions के हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और जो यह चैप्टर वाइज सीरीज चल रहा है इसका डेली बेसिस पर प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है कि जर्मनी के गटमट नामक विद्वान ने कौन सी दो किताबें किताबों पर कार्य किया है? तो दोस्तों जर्मनी के जो गस्टमर्स हैं वो जर्मनी में जिम्नास्टिक के पितामह कहे जाते हैं, यानी जिम्नास्टिक को शुरू करने वाले। और इन्होंने दो पुस्तक लिखी हैं, जिम्नास्टिक फॉर द यंग और खेल। जिम्नास्टिक फॉर द यंग जो है उसमें दो भाग हैं उसके। जिम्नास्टिक फॉर द यंग में व्यायाम के प्रभाव तथा उद्देश्य प्रथम भाग में है। द्वितीय भाग में धावन, फेंकने, रस्सी पर चढ़ना, नृत्य, कुश्ती, चलना, तैराकी, सैनिक व्यायाम आदि के बारे में उन्होंने बताया है। और जो खेल पुस्तक है उसमें उन्होंने 105 मनोरंजक खेलों के बारे में बताया है। कभी-कभी ये भी पूछ देता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ए और बी दोनों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसा कि दोस्तों जर्मनी के इतिहास में आपको एक मिनट में बताती हूँ कि जैसे चार लोगों का नाम आता है, John Bernard Basedow, John Christopher Friedrich Guttmann और Friedrich Ludwig Jahn, Adolf Spies. जैसे कि जॉन बर्नार्ड बेसडो को जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पितामह कहा जाता है और जॉन बर्नार्ड बेसडो ने उन्नीस सत्रह सौ चौहत्तर में डेसू नामक स्थान पर एक प्रकृतिवादी पाठशाला खोला था, जिसका उन्होंने नाम फिलेंथ्रोपियम रखा था, रूसो की विचारधारा पर। और इसके प्रथम शारीरिक शिक्षक थे जॉन साइमन। और उसके बाद सत्रह सौ पचासी में क्रिश्चियन गोथिप साल्जमैन ने सनेपन थाल शिक्षा विद्यालय की स्थापना की थी और इसके विद्यालय में शारीरिक शिक्षक बने क्रिश्चियन कार्ल आंद्रे। और जॉन क्रिस्टोफर फ्रेडरिक गर्टमट जो दूसरे हैं जर्मनी में, उन्होंने जर्मन, इनको जर्मन जिम्नास्टिक का पितामह कहा जाता है। और इन्होंने साल्जमैन के विद्यालय में क्रिश्चियन कार्ल आंद्रे के स्थान पर शारीरिक शिक्षा के प्रशिक्षक के रूप में कार्यभार संभाला। और इन्होंने दो पुस्तक जिम्नास्टिक फॉर द यंग और खेल लिखा। और तीसरे हैं फ्रेडरिक लुडविग जान जर्मनी में। इनको शारीरिक शिक्षा को जर्मन जाति में राष्ट्रीय एकता के रूप में प्रतिष्ठित करने वाला प्रथम व्यक्ति माना जाता है। और फ्रेडरिक लुडविग जान से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने 1811 में एक आयताकार क्षेत्र को घेरे में लेकर व्यायाम क्षेत्र बनाया, यानी व्यायामशाला बनाया, जिसका नाम इन्होंने टर्न प्लाज रखा। ठीक है? और चौथे हैं जर्मनी में एडोल्फ स्पीच। इनका मुख्य उद्देश्य था कि शारीरिक व्यायाम को सामान्य शिक्षा का एक महत्वपूर्ण अंग बनाया। ठीक है, शारीरिक शिक्षा को सामान्य शिक्षा की तरह इसको एक महत्वपूर्ण अंग बनाने का श्रेय एडोल्फ स्पीच को जाता है। और इन्होंने जिम्नास्टिक प्रणाली नामक पुस्तक लिखी, जबकि दोस्तों फ्रेडरिक लुडविग जान ने पुस्तक लिखी है जर्मन जिम्नास्टिक। इन सभी पुस्तकों के बारे में मैं एक वीडियो में बता चुकी हूँ दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं आगे प्रश्नों की तरफ। जैसा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस व्यक्ति ने शारीरिक शिक्षा को जर्मनी में राष्ट्रीय एकता का एक जरिया बताया? जैसा कि अभी मैं बताई हूं दोस्तों कि किस व्यक्ति ने शारीरिक शिक्षा को जर्मनी में राष्ट्रीय एकता का एक जरिया बताया है, तो किसने बताया है? फ्रेडरिक लुडविग जॉन ने। ठीक है, फ्रेडरिक लुडविग जॉन ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मन के किस विद्वान ने टर्नवेरियन मूवमेंट की शुरुआत की? ठीक है, किसने शुरुआत की टर्न टर्नवेरियन मूवमेंट की बेटा? तो इसको भी शुरू किया लुडविग जॉन ने। ठीक है, फ्रेडरिक लुडविग जॉन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा को शिक्षा से संबंधित करते हुए विचार किसने रखे? तो इस विचार को रखा था जॉन बर्नार्डे बेसडो ने, और इनको जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पितामह बोला जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1774 में रसिया के नक्शे कदम पर चलते हुए जर्मनी के डेसू नामक स्थान पर नेचुरलिस्टिक यानी प्राकृतिक पाठशाला यानी नेचुरलिस्टिक स्कूल यानी प्राकृतिक पाठशाला को किस नाम से जाना जाता है? जिसको जॉन बर्नार्ड बेसडो ने बनाया था प्राकृतिक पाठशाला डेसू नामक स्थान पर, उसको क्या बोला जाता था? फिलेंथ्रोपियम नाम उसको दिया गया था, philanthropinum. Option number C correct है।
नेक्स्ट है, जर्मनी में वह कौन पहला शिक्षक था जिसने पूरे स्कूल को एक घंटा सुबह, दो घंटा दोपहर में भिन्न भिन्न खेलों को सिखलाया? तो वो थे जॉन साइमन, जो फिलैंथ्रोपियम में प्रथम शारीरिक शिक्षक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सा विद्वान था जिसने फिलैंथ्रोपियम के शिक्षण कार्य से अभिप्रेरित होकर 1785 में सनेपनथाल एजुकेशन इंस्टीट्यूट यानी कि सनेपनथाल शिक्षा विद्यालय की स्थापना की या खोला, ठीक है? तो वो थे Christian Gottlieb Salzmann. Option number C correct है। दोस्तों जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क इन सभी के इतिहास के बारे में डिटेल में मैंने बताया है। आप शारीरिक शिक्षा के इतिहास वाले थ्योरेटिकल वीडियो में जाकर के उस प्लेलिस्ट को जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मनी में किस विद्वान को आधुनिक कालीन शारीरिक शिक्षा का पितामह कहा जाता है? जैसा कि मैं अभी कहानी के माध्यम से बताई हूं दोस्तों, जॉन बर्नार्डे बेसेडो को जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पितामह कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है कि जर्मनी जिम्नास्टिक का ग्रैंडफादर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जर्मन जिम्नास्टिक का ग्रैंडफादर बोला जाता है यानी पितामह बोला जाता है जॉन क्रिस्टोफर फ्रेडरिक गटमर्ट्स को। इनको जिम्नास्टिक का जर्मनी में पितामह कहा जाता है। और इन्होंने दो पुस्तक लिखी है, जिम्नास्टिक फॉर द यंग और खेल, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, जर्मनी के गटमट नामक विद्वान ने कौन सी दो किताबों पर कार्य किया दोस्तों? तो इन्होंने जिम्नास्टिक फॉर द यंग और खेल दो पुस्तक लिखे हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस व्यक्ति ने शारीरिक शिक्षा को जर्मन में राष्ट्रीय एकता का एक जरिया बताया? तो किसने बताया दोस्तों? शारीरिक शिक्षा को जर्मन जाति में राष्ट्रीय एकता के रूप में प्रतिष्ठित किया इन्होंने, फ्रेडरिक लुडविग जॉन ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मन के किस विद्वान ने टर्नवेरियन मूवमेंट की शुरुआत की? तो किसने किया? लुडविग जॉन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुडविग जॉन ने 1811 में टर्न प्लाज किसको नाम दिया? तो उन्होंने एक आयताकार मैदान को जिसके अंदर balance beam, horizontal bar, track आदि बनाया गया। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मन जिम्नास्टिक पर किसने किताब लिखी, यानी जर्मन जिम्नास्टिक नामक पुस्तक किसने लिखी? तो लुडविग जॉन ने 1816 में लिखा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विद्वान ने manual of gymnastic for school नामक किताब लिखी? तो इसको लिखा है फ्रेंच नेशगाल ने। यानी कि दोस्तों फ्रेंच नेशगाल ने दो पुस्तक लिखी, जिम्नास्टिक पुस्तिका जिसको मैनुअल ऑफ जिम्नास्टिक भी बोला जाता है और एक जिम्नास्टिक जिसको जिम्नास्टिक फॉर सेकेंडरी स्कूल भी बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मनी द्वारा मॉन्ट्रियल ओलंपिक में तीसरा स्थान प्राप्त करने के पश्चात शारीरिक शिक्षा को पहली कक्षा से अनिवार्य विषय के रूप में रखने में किस विद्वान की अहम भूमिका थी? तो वो थे डी कार्ल डाइंग, जो शारीरिक शिक्षा को पहली कक्षा से अनिवार्य विषय के रूप में रखने का इनका अहम भूमिका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों डेनमार्क से के इतिहास से रिलेटेड। जैसा कि दोस्तों डेनमार्क का जो इतिहास है उसके बारे में दो लोगों का नाम आता है, फ्रेंच नेसगाल और निल्ज का। फ्रेंच नेसगाल जो थे वो प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने आधुनिक शारीरिक शिक्षा की नींव डाली थी और इन्होंने सत्रह सौ निन्यानवे में कोपेनहेगन व्यायामशाला कक्ष की स्थापना भी किया था। इन्होंने दो पुस्तक लिखे हैं, जिम्नास्टिक पुस्तिका जिसको मैनुअल ऑफ जिम्नास्टिक भी बोलते हैं और जिम्नास्टिक यानी कि जिम्नास्टिक फॉर सेकेंडरी स्कूल, ठीक है। और नील्ज जिन्होंने डेनमार्क में जिम्नास्टिक व्यायाम को एक नया मोड़ दिया, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन कि डेनमार्क में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पिता किसे कहा जाता है? तो डेनमार्क में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पिता कहा जाता है फ्रेंच नेसगाल को, ठीक है। नेक्स्ट है डेनमार्क के किस विद्वान को गटमट का अनुयायी माना जाता है दोस्तों? तो फ्रेंच नेसगाल को ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दानिरा जिम्नास्टिक कहाँ प्रचलित हुआ? तो दानिरा जिम्नास्टिक जो है वह डेनमार्क में ही प्रचलित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जो स्वीडन के इतिहास से रिलेटेड है। दोस्तों जैसा कि स्वीडन के इतिहास में दो लोगों का मेन नाम आता है, पर हेनरिक लिंग और जालमर लिंग। स्वीडन में वेरी इंपॉर्टेंट है यह पर हेनरिक लिंग जो थे वो स्वीडन में व्यायाम को क्रमबद्ध तरीके से आरंभ करने वाले ये प्रथम व्यक्ति थे और ये 1804 में लुंड विश्वविद्यालय में तलवारबाजी के प्रशिक्षक के रूप में लगातार आठ वर्षों तक कार्य किया। और दोस्तों पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को चार भागों में बांटा है। इस क्वेश्चन को बार-बार पूछा जाता है, इसको याद रख लीजिएगा। पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को चार भागों में बांटा है, शैक्षिक जिम्नास्टिक, सैनिक जिम्नास्टिक, स्वास्थ्यवर्धक जिम्नास्टिक और कलात्मक जिम्नास्टिक। और पर हेनरिक लिंग ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है जनरल प्रिंसिपल ऑफ जिम्नास्टिक, ठीक है। एंड दूसरे इसमें आते हैं पर हेनरिक लिंग के पुत्र जालमर लिंग। जालमर लिंग जो है वो पर हेनरिक लिंग के पुत्र हैं। दोस्तों इसमें प्रथम लिंगयार्ड और द्वितीय लिंगयार्ड वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रथम लिंगयार्ड उन्नीस सौ उनतालीस में स्टॉकहोम में पर हेनरिक लिंग की वर्षगांठ मनाई गई, जिसमें जिम्नास्टिक व्यायाम की प्रदर्शनी हुई तथा शारीरिक शिक्षा पर विश्व सम्मेलन भी हुआ। और द्वितीय लिंग यार्ड जो है उन्नीस सौ उनचास में स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ और यहाँ पे भारतीय व्यायाम दल के रूप में हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती महाराष्ट्र ने शारीरिक गतिविधियों का सुंदर प्रदर्शन किया। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि किस लिंग यार्ड में हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल ने अपना प्रदर्शन किया, तो द्वितीय लिंग यार्ड उन्नीस सौ उनचास स्टॉकहोम स्वीडन में, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है कि स्वीडन में शारीरिक शिक्षा को ऊंचा दर्जा दिया जाने में किस विद्वान का हाथ था? तो किसका हाथ था? पर हेनरिक लिंग का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को कितने समूहों में बांटा है? तो अभी मैं तुरंत बताई हूं, चार समूहों में पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को बांटा है। शैक्षिक जिम्नास्टिक, सैनिक जिम्नास्टिक, स्वास्थ्यवर्धक जिम्नास्टिक, कलात्मक जिम्नास्टिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर हेनरिक लिंग द्वारा शरीर को मजबूती देने के लिए तथा गलत आसन को रोकने के लिए जो अभ्यास बनाए उनको क्या नाम दिया गया? तो उसको नाम दिया गया फॉर्म गिविंग मूवमेंट। ठीक है, form giving movement. Next question है कि किस विद्वान ने पर हेनरिक लिंग की मृत्यु के पश्चात उनकी गतिविधियों को जारी रखा और उसको नया रूप दिया तथा शारीरिक शिक्षा को अनिवार्य विषय के रूप में शिक्षा पद्धति में शामिल किया? तो किसने किया दोस्तों? उसी का पुत्र पर हेनरिक लिंग का पुत्र हजारमल लिंग यानी जालमर लिंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर हेनरिक लिंग की याद में उन्नीस सौ उनतालीस तथा उन्नीस सौ उनचास में उनकी बरसी के दिन कौन सा समारोह आयोजित किया गया? तो वह है लिंगयार्ड। लिंगयार्ड मनाया जाता है उनके जन्म दिवस पर। ठीक है, तो द्वितीय लिंगयार्ड उन्नीस सौ उनचास में मनाया गया और प्रथम लिंगयार्ड उन्नीस सौ उनतालीस में, ये ध्यान में रखिएगा। और द्वितीय लिंगयार्ड वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी में हनुमान व्यायाम प्रसारक ने अपना प्रदर्शन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हनुमान व्यायामशाला प्रसारक मंडल अमरावती की एक टीम ने किस लिंगयार्ड में भारतीय सांस्कृतिक व उसकी पद्धति का प्रदर्शन किया था? तो किसमें? उन्नीस सौ उनचास लिंगयार्ड यानी सेकेंड लिंगयार्ड स्टॉकहोम में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। दोस्तों ये तो हुआ उसके इतिहास के बारे में। कुछ सामान्य प्रश्न दे, देख लेते हैं दोस्तों जो बार बार आते हैं। जैसा कि दोस्तों पहला क्वेश्चन है इसमें सामान्य जनरल क्वेश्चन में कि निम्न में से किसने ओलंपिक मसाल में मसाल के एथेंस से आयोजित स्थल तक लाने का प्रचलन प्रथम बार शुरू किया था?
यानी कि ओलंपिक मशाल को एथेंस से लेकर आयोजित स्थल तक लाने का प्रचलन जो है वो प्रथम बार किसने शुरू किया था? तो एडोल्फ हिटलर ने शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय स्थित है स्विट्जरलैंड में। तो आईओसी यानी अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। और दोस्तों इसका आयोजन कब किया गया था? 23 जून अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी का स्थापना किया गया था। ठीक है, और इसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड है। ठीक है, और प्रथम अध्यक्ष जो है वो श्री बाइक्लास थे और वर्तमान अध्यक्ष थॉमस बाक जर्मनी के हैं, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन ग्रीस में गॉड ऑफ हीलिंग किसे माना जाता था? तो प्राचीन ग्रीस में गॉड ऑफ हीलिंग जीयस देवता को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेजियम की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों लेजियम की स्थापना किया था एरिस्टोटल, जिनको अरस्तु को एरिस्टोटल बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन रोम में कैंपस मार्टियस क्या होते थे? तो दोस्तों प्राचीन रोम में सैनिक मैदान को कैंपस मार्टियस बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम स्पेशल ओलंपिक कहाँ हुए थे? तो प्रथम स्पेशल ओलंपिक यूएसए यानी अमेरिका में हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टर्नवेरियन मूवमेंट जर्मनी में किसके द्वारा शुरू किया गया था दोस्तों? यह दो तीन बार क्वेश्चन रिपीट हो गया दोस्तों, आप समझ गए होंगे, लुडविग जान ने। ठीक है, Friedrich Ludwig Jahn. Next question है कि राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग स्कीम की शुरुआत कब हुई थी? ये भी आप सबको पता है, उन्नीस सौ तिरपन में। नेक्स्ट है school games federation of India की स्थापना भारत में कब हुई? तो ये सब भी आपको पता है, उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों अतिरिक्त शक्ति की धारणा यानी थ्योरी ऑफ सरप्लस एनर्जी किस विद्वान के ने प्रतिपादित किया? तो इसको प्रतिपादित किया हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों। सभी खेलों के सिद्धांतों को मैंने एक वीडियो में बताया है, जिसको आप मनोविज्ञान वाले वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भविष्यदर्शी धारणा यानी एंटीसिपेटरी थ्योरी किस विद्वान ने प्रतिपादित किया? तो इसको प्रतिपादित किया कार्ल ग्रूस ने। नेक्स्ट है मनोरंजनात्मक धारणा यानी रिक्रिएशनल थ्योरी किस विद्वान ने दी है? तो इसको लॉर्ड केम्स तथा जी एन बी डब्ल्यू पैट्रिक ने दिया है।
नेक्स्ट है पुनः अवलोकन धारणा यानी रिकैपिचुलेटरी थ्योरी किस विद्वान ने दी है? तो इसको दिया है स्टैनली हॉल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनोविश्लेषण धारणा यानी साइको एनालिटिक थ्योरी का प्रतिपादन किसने किया है? तो सिगमंड फ्रायड ने किया है। नेक्स्ट है सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी का सिद्धांत किसने दिया है? तो इसको दिया है एरिस्टोटल यानी कि अरस्तु ने, ठीक है। और दोस्तों एक और था खेल ही जीवन है धारणा किसने दिया है दोस्तों? जॉन डीवी ने, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। और दोस्तों जो भी कमियां होंगी उससे भी कमेंट में जरूर बताइएगा, और जिस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए उसको भी बताइएगा, मैं उसको पूरा करने की कोशिश करूंगी। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।